Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टॉपिक Managerial Economics का, Business Economics या फिर Micro Economics का टॉपिक है exception of law of demand. यानी law of demand यानी कि जो प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी और प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, इसके क्या एक्सेप्शन यानी कि ये लॉ कहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये एक्सेप्शन, एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है? एक्सेप्शन मतलब होता है आपत्ति। एक्सेप्शन मतलब क्या हो गया? आपत्ति, यानी कि कोई ऐसा रूल जिसको कोई फॉलो ना करता हो, वो आपत्ति जता रहा हो नहीं मैं इस रूल को फॉलो नहीं करूंगा। तो exception of law of demand यानी कि बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं, बहुत सारे ऐसे कमोडिटीज होते हैं, सिचुएशंस होती हैं जहाँ पे law of demand जो है वो फॉलो नहीं होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? Exception of law of demand. Exceptions to law of demand state that with a fall in price demand also falls and with rise in price demand also rises. तो जैसा कि आपको पता है कि law of demand क्या कहता है, law of demand कहता है कि अगर प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी और प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, यानी कि प्राइस और Demand के बीच में इनवर्स रिलेशन होता है। लेकिन exception of law of demand में क्या होता है? उल्टा। वहाँ पे क्या होता है कि अगर प्राइस बढ़ेगी तो Demand भी बढ़ेगी, अगर प्राइस घटेगी तो Demand भी घटेगी। तो कुछ ऐसे केसेस हैं जहाँ पे कि प्राइस के बढ़ने से Demand बढ़ती है और प्राइस के घटने से Demand घटती है, तो वही केसेस क्या कहलाते हैं? Exception of law of demand, यानी कि वो law of demand को फॉलो नहीं करते हैं और वो उल्टा चलते हैं। तो प्राइस बढ़ेगी तो Demand बढ़ेगी और Demand बढ़े, प्राइस घटेगी तो Demand भी घटती है वहाँ पे। The demand curve slope upward from left to right. अब जैसा कि आपको पता है कि law of demand में क्या होता है, वो लेफ्ट से राइट को डाउनवर्ड स्लोपिंग है, लेकिन यहाँ पे देखिए exception law of demand में क्या होगा कि जो कर्व है वो क्या होगी, लेफ्ट से राइट अपवर्ड मूव करेगी, लेफ्ट से राइट अपवर्ड मूव करेगी, and it is known as exceptional demand curve और अनयूजुअल Demand Curve. तो इस कर्व को यानी कि एक्सेप्शनल law of demand के जो कर्व होता है उस कर्व को हम exceptional demand curve भी कहते हैं, फिर अनयूजुअल Demand Curve भी कहते हैं। तो आप यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं। तो नॉर्मली जो हमारा Demand Curve होता है इस तरीके से होता है कि हमारा जो लेफ्ट से हम राइट को स्लोप डाउनवर्ड स्लोप करता है तो वो डाउनवर्ड Demand Curve करता है। ये डाउनवर्ड स्लोप क्यों कर रहा है? क्योंकि प्राइस और Demand के बीच में इनवर्स रिलेशन है। प्राइस और Demand क्या है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। Law of demand में यही कहता है कि प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी और प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी। तो इस वजह से क्या है, वो डाउनवर्ड डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है। इनवर्स रिलेशनशिप जब भी होगा तो डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा। वहीं पे जब डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है यानी कि प्राइस बढ़ेगी तो Demand भी बढ़ेगी, प्राइस घटेगी तो Demand भी घटेगी, जो कि exception of law of demand है। तो उस केस में क्या होता है कि कर्व क्या होता है, वो लेफ्ट से राइट जाएगा लेकिन अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। तो आप जैसा कि यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो प्राइस और Demand जब डायरेक्ट रिलेशनशिप में तो अपवर्ड अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा कर्व, और प्राइस और Demand जो है इनवर्स रिलेशन में है तो डाउनवर्ड स्लोपिंग में होगा कर्व। तो exception of law of demand आप याद रखिएगा, आपत्ति यानी कि ये law of demand को फॉलो नहीं करते हैं। तो अब आइए हम देखते हैं कि कौन कौन से केसेज है जब वो law of demand नहीं फॉलो होता है। तो सबसे पहले फियर ऑफ शॉर्टेज, यानी कि अगर आपको डर लगता है कि आगे चल के इस चीज़ की, किसी प्रोडक्ट की, एक्स वाई जेड प्रोडक्ट है उसकी कमी हो सकती है, तो आप क्या करोगे, उस चीज़ को आज ही यानी आज के प्राइस पे ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट पे परचेज करके रख लोगे, चाहे उसकी प्राइस कितनी भी हो, ठीक है। तो उसको कहते हैं फियर ऑफ शॉर्टेज।
नेक्स्ट है fear of future rise in price. आपको पता चल गया कि कल जो है पेट्रोल की प्राइस बढ़ने वाली है, तो आज ही आप क्या करोगे, अपनी टंकी फुल करवा लोगे। जो भी बाइक है, कार है, जो भी व्हीकल है, आप उसके टैंक को क्या करोगे, फुल करवा लोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता चल गया कि कल प्राइस बढ़ने वाला है, तो आज के प्राइस पे आपने क्या किया, डिमांड ज़्यादा कर दिया। तो future fear of future rise in price, इसकी वजह से भी क्या होता है कि Law of Demand जो है फॉलो नहीं होता। यहाँ पे क्या होता है, उल्टा हायर प्राइस पे हाई डिमांड हो जाती है, लोअर प्राइस पे लोअर डिमांड हो जाती है। इमरजेंसीज, इमरजेंसीज क्या है कि सपोज करें कि आप रास्ते में जा रहे थे, आपको अचानक से चोट लग गई या फिर कोई भी प्रॉब्लम आ गई आपके साथ, तो उस केस में आप ये नहीं देखोगे कि मैं बार्गेन करूंगा या फिर कहाँ वहाँ जाऊंगा जहाँ पे प्राइस कम है। आप उस वक्त वहाँ पे जितने भी रुपए में जो भी फैसिलिटीज़ दे रहा होगा उसको आप अवेल करोगे। चोट लगी है तो आपके सामने जो भी मेडिकल स्टोर होगा, जो भी डॉक्टर होगा, उसके पास जाओगे, वो आपसे जितना भी चार्ज करेगा आप उसको देने को तैयार होगे। क्यों? क्योंकि उस वक्त आपको इमरजेंसी आपको चाहिए, तो वो प्राइस ज़्यादा भी मांगेगा तब भी आप उसको डिमांड करोगे, ठीक है। तो उसको कहते हैं इमरजेंसी। तो इमरजेंसी की केस में भी जो है एक्सेप्शन हो जाता है, Law of Demand फॉलो नहीं होता है। इग्नोरेंस, कभी कभी क्या होता है कि लोगों के पास बहुत पैसा होता है, ठीक है, तो वो इग्नोर कर देते हैं, उनको मैटर नहीं करता प्राइस बढ़ रही है तो क्या है, प्राइस घट रही है तो क्या है, हम डिमांड उतना ही करेंगे जितना हम कर रहे थे, इग्नोर करते हैं। तो इस केस में भी एक्सेप्शन होता है, Law of Demand जो है फॉलो नहीं होता है। Necessaries, necessary items, but obvious सी बात है कि ऐसी चीज़ें जो हमारे लाइफ को सस्टेन करने के लिए चाहिए, उनकी प्राइस बढ़े या फिर घटे उससे मैटर नहीं करता, उसकी डिमांड उतनी ही रहती है। आप प्राइस बढ़ा लोगे तब भी हम डिमांड करेंगे, प्राइस घटा दोगे तब भी हम उतनी डिमांड करेंगे, क्योंकि वो नेसेसिटीज़ हैं, उनके बिना हमारी लाइफ सस्टेन नहीं होगी। स्पेकुलेशन, स्पेकुलेशन मीन्स क्या होता है कि आप क्या कहते हो कि इस होप में जो है स्टोरेज करके रखना स्टार्ट कर देते हो कि आगे चल के इसकी प्राइस या तो बढ़ सकती है या तो घट सकती है। सपोज करें कि मुझे पता चल रहा है कि आगे चल के इसकी प्राइस बढ़ सकती है, तो आज ही मैं बहुत सारा सामान खरीद के जो है रख लूँगा ताकि मैं इसको हायर प्राइसेस इसको बेच सकूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपको पता चल रहा है कि जो है, फ्यूचर में इसकी प्राइस डिक्रीज होने वाली है, तो आज ही आप ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस में ज़्यादा से ज़्यादा इसको जो है सेल कर दोगे, तो ये स्पेकुलेशन कहलाता है। नेक्स्ट है Conspicuous Consumption, फिर है Bandwagon effect, फिर है Giffen goods और फिर है Veblen effect. तो conspicuous consumption, bandwagon effect, Giffen goods और Veblen effect, इनको हम इन डिटेल आगे जो डिस्कस करने वाले हैं। हमने ऊपर के जो फियर ऑफ शॉर्टेज है, fear of future price, future rise in price, emergencies, ignorance and necessities और स्पेकुलेशन, इसको इन डिटेल नहीं किया क्योंकि इसके टर्म्स में ही क्लियर है कि इसमें क्या हो रहा है। शॉर्टेज, आपको डर लग रहा है कि आगे चल के कमी हो सकती है, तो आप जो है इसको हायर प्राइस पे हायर जो है डिमांड कर लेते हैं। फ्यूचर और राइज इन प्राइस, आगे चल के आपकी प्राइस जो है बढ़ने वाली है, आपको ये ऐसा लगता है, तो आप क्या करोगे, आज ही जो है जो भी प्राइस है उस पर हायर डिमांड करने लग जाओगे। इमरजेंसीज के केस में कुछ भी मांग लो, हम आपको देने को तैयार हैं, भाई जितना ही पैसा मांगोगे हम देंगे क्योंकि हमें इमरजेंसीज है, नेसेसरीज है, भाई उसके बिना हमारी लाइफ सस्टेन कर ही नहीं सकती, तो आप हायर प्राइस कर दोगे तब भी हमको डिमांड करनी ही पड़ेगी। स्पेकुलेशन है कि हम इस होप में बैठे हैं कि आगे चल के इसकी प्राइस ज़्यादा हो सकती है, तो आज ही हमने ज़्यादा डिमांड कर लिया, तो स्पेकुलेट करना है, ठीक है। अब conspicuous consumption, bandwagon effect और Giffen goods और Veblen effect क्या होता है, इसको हम इन डिटेल देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखेंगे Giffen paradox. Giffen paradox यानी कि Giffen goods. Sir Robert Giffen ये इकोनॉमिस्ट थे, रिस्क इकोनॉमिस्ट थे। इन्होंने with the help of his own example, अपने खुद के एग्जाम्पल के थ्रू इस जो है Law of Demand को जो है डिसअप्रूव किया था। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होता है। Law of Demand कहता है कि प्राइस बढ़ेगी तो Demand घटेगी, प्राइस घटेगी तो Demand बढ़ेगी, ऐसा हर जगह नहीं होता। तो उन्होंने खुद का एग्जाम्पल दिया था। तो सर रॉबर्ट गिफेन, तो उन्हीं के नाम पे इसको क्या रखिए, Giffen goods, यानी कि inferior goods. याद रखिएगा, एमसीक्यू से पूछा जा सकता है। Giffen goods का मतलब होता है inferior goods, यानी कि सस्ते गुड्स होते हैं जिसको नॉर्मली परचेज नहीं करते हैं। तो Giffen paradox, inferior goods, दो टाइप के गुड्स होते हैं, इन्फीरियर और सुपीरियर। सुपीरियर नहीं higher quality, inferior means lower quality या फिर लोअर Demand जिसकी होती है, नॉर्मली उसको लोग परचेज नहीं करते हैं। तो सर रॉबर्ट गिफेन ने इसके एग्जाम्पल से ही ये Law of Demand को एक्सेप्शन किया था। उन्होंने क्या कहा, the Giffen paradox holds that demand is strengthened with a rise in price और वीकेंड विथ फॉल इन प्राइस। यानी कि जो inferior goods होते हैं उनकी जो Demand है वो मजबूत होती है प्राइस के बढ़ने पे, वहीं पे जो वीकेंड होती है फॉल इन प्राइस, यानी कि जब नीचे डिक्रीज होगी प्राइस तो Demand भी उसकी क्या होगी, कम होगी उस केस में। तो कैसे, आप देखिए, He gave the example of poor people of Ireland who were using potatoes and meat as daily food article. तो उन्होंने किसका एग्जाम्पल दिया, पुअर पीपल के आयरलैंड के, जो कि पोटैटोज़ और मीट जो है वो डेली फूड की तरह यूज़ करते हैं। तो उन्होंने क्या कहा कि जब प्राइस ऑफ पोटैटो डिक्लाइन, जब प्राइस जो है पोटैटो की गिरी, यानी कि आलू के जो प्राइसेस हैं वो कम हो गई, तो customer instead of buying large quantity, अब Law of Demand के अकॉर्डिंग क्या है कि आलू की जो प्राइस है कम हुई है तो कस्टमर को और ज़्यादा आलू खरीदना चाहिए, लेकिन वैसा नहीं हुआ। प्राइस की जब प्राइस, जब पोटैटो की जब प्राइस है वो डिक्रीज़ हुई, तो जो उससे पैसे बचे उसके बच, उससे और ज़्यादा पोटैटो परचेज करने की बजाय लोगों ने क्या स्टार्ट कर दिया खरीदना, मीट को। मीट क्या हो गया, सुपीरियर गुड्स हो गया। भाई आलू के और मीट के कंपैरिजन में वहाँ के लोगों के लिए मीट क्या है, सुपीरियर गुड है, और आलू इन्फीरियर गुड हो गया। तो आलू की प्राइस कम होने से, पोटैटो की प्राइस कम होने से जो भी पैसा उनके पास बचा उस पैसे से उन्हें और आलू ना खरीदने की बजाय मीट को परचेज कर दिया। यानी कि पोटैटो की प्राइस डिक्रीज़ हुई लेकिन Demand इंक्रीज़ नहीं हुई। Demand इंक्रीज़ किसकी होगी, दूसरे प्रोडक्ट की हो गई। तो पोटैटो की प्राइस डिक्रीज़ होने से Demand भी क्या हुई, डिक्रीज़ हुई, और इंक्रीज़ किसी और प्रोडक्ट की Demand हो गई। यानी inferior goods की Demand क्या हो गई, कम हो गई, लेकिन सुपीरियर गुड्स की Demand बढ़ गई। क्यों, इन्फीरियर की गुड्स की Demand में प्राइस में कम होने की वजह से। तो यही जो है एक्सेप्शन है Law of Demand का। Thus the demand for potatoes declined in spite of fall in its price, यानी कि जो पोटैटो की Demand थी उसकी प्राइस घटने पे भी जो है उसकी बढ़ी नहीं बल्कि घट गई, और Demand किसी और सुपीरियर गुड्स की बढ़ गई। तो यही Giffen paradox है, यही Giffen goods है। Giffen goods का मतलब inferior goods, यानी कि जिसकी प्राइस घटने से उसकी Demand बढ़ती नहीं है बल्कि Demand किसी और चीज़ की बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट्स ध्यान देने वाली चीज़ है कि Giffen paradox यानी कि Giffen goods जिसको आप कहते हैं उसको हम inferior goods भी कहते हैं, और सर रॉबर्ट गिफेन ने दिया था जो कि आयरिश इकोनॉमिस्ट थे। उन्होंने दो चीज़ों का एग्जाम्पल लिया था, पोटैटो और मीट का। उन्होंने कहा कि पोटैटो की प्राइस जब घटती है तो उसकी Demand बढ़ती नहीं है, उसके बजाय जो है जो सुपीरियर गुड होता है जैसे मीट, उसकी Demand बढ़ जाती है। तो पोटैटो की प्राइस कम होने की वजह से पोटैटो की प्राइस बढ़नी चाहिए थी as per law of demand, लेकिन वहाँ पे घट जाती है, तो इसी को हम कहते हैं exception of law of demand. अब नेक्स्ट हम देखते हैं Veblen effect. Veblen effect क्या होता है? देखिए, तो इसको भी एक इकोनॉमिस्ट थे, अमेरिकन इकोनॉमिस्ट, उन्होंने दिया था, given by Thorstein Veblen. Thorstein Veblen ने इस इफेक्ट को दिया था। तो Veblen effect में क्या होता है कि he quoted that certain commodities are purchased by rich people not for their direct satisfaction but for their snob appeal, यानी हायर सोशल पोजीशन और ऑस्टिनेशन, यानी कि display of wealth and luxury. तो उन्होंने कहा कि कई सारे रिच पीपल ऐसे होते हैं जो अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए प्रोडक्ट्स को परचेज नहीं करते हैं, वो ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि उनके पास वेल्थ है, उनके पास लग्जरी है, इस वजह से वो प्रोडक्ट परचेज करते हैं, या फिर अपनी सोसाइटी में एक हायर पोजीशन गेन करने के लिए वो जो है प्रोडक्ट को परचेज करते हैं। तो इस टाइप के परचेजिंग को, इस टाइप के डिमांड को क्या कहते हैं, Veblen effect कहते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, law of demand फेल होता है। क्यों? क्योंकि लोगों को लगता है इस टाइप के लोग जो Veblen effect में होते हैं, जो रिच पीपल होते हैं, वो सामान इसलिए ज़्यादा महंगा परचेज करते हैं, प्राइस ज़्यादा बढ़ेगी तो हम ज़्यादा खरीदेंगे। क्यों? उसको लगता है कि वो हायर सोसाइटी में हायर पोजीशन है। तो क्या होता है कि यहाँ पे प्राइस बढ़ने पे भी जो है डिमांड बढ़ती है, और because rich people, because of the rich people, क्योंकि उनको जो है एक स्नॉब अपील करनी होती है, सोसाइटी में हायर पोजीशन पाना होता है, या फिर अपनी जो है वेल्थ और लग्जरी को शो करना होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप देख सकते हैं स्टेटस सिंबल्स गुड्स। नॉर्मली क्या होते हैं इसमें, स्टेटस सिंबल, जो ऐसे गुड्स जिससे कि आपका स्टेटस दिखता हो, उनको जो यहाँ पे दिखाया जाता है, और उसमें अगर उसकी प्राइस बढ़ रही है तो उनकी डिमांड भी बढ़ती है। In case of such status symbol जैसे commodities, prestige is more important not the price. तो जो स्टेटस सिंबल कमोडिटीज़ होते हैं वहाँ पे प्रेस्टीज इंपॉर्टेंट होती है, ना कि उसकी प्राइस इंपॉर्टेंट होती है। तो ये Veblen effect कहते हैं, थॉर्स्टीन Veblen. एग्जाम्पल के तौर पर diamond and precious stones, diamond और प्रीशियस स्टोन्स ये क्या है, कॉस्टली होते हैं, तो प्राइस जितनी ज़्यादा बढ़ेगी इसकी डिमांड बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि ये स्टेटस शो करता है कि अच्छा आपने डायमंड रिंग पहन रखी है, डायमंड का हार पहन रखा है। वर्ल्ड फेमस पेंटिंग आप देखते होंगे, वर्ल्ड फेमस पेंटिंग्स होती है, उसकी बोली लगती है, लोग खरीदते हैं, क्या ज़रूरत है उसकी, सेटिस्फेक्शन क्या मिलेगा, लेकिन नहीं, लोग उसको अपना स्टेटस शो होता है, उससे उनकी सोसाइटी में हायर पोजीशन जो है वो गेन होती है। Commodities used by world famous personalities, जो वर्ल्ड फेमस पर्सनैलिटी होते हैं वो लोग सामान यूज़ किए रहते हैं, उनके कपड़े, उनके गाड़ी, उनका घर, उसको भी लोग परचेज करते हैं। क्यों? फॉर हायर सोशल पोजीशन या फिर डिस्प्ले ऑफ their wealth और लग्जरी। तो इस टाइप के जब प्रोडक्ट्स के लिए जब डिमांड उसकी प्राइस बढ़ती है तो उसकी डिमांड भी क्या होती है, बढ़ती है। क्यों? क्योंकि वो स्टेटस रिलेटेड सिंबल है, प्रेस्टीज रिलेटेड सिंबल्स होते हैं, और वहाँ पे भी law of demand फेल हो जाता है। तो ऐसे हम कहते हैं Veblen effect. तो प्रेस्टीज से रिलेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं, स्टेटस को शो करते हैं यहाँ पे आपको, ठीक है। नेक्स्ट है Conspicuous consumption. Conspicuous consumption means क्या हो गया? देखिए, Conspicuous Consumption जब आप कोई स्पेशल आइटम पे जब जब आप पैसा ज़्यादा खर्च करते हो तो उसको कहते हैं Conspicuous Consumption, क्योंकि उससे जो है आपकी प्रेस्टीज बढ़ती है। तो यहाँ पे भी देखिए प्रेस्टीज बढ़ रही है, लेकिन यहाँ पे अपने जो आप यूज़ कर रहे हो सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए जो प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो उस पर ज़्यादा पैसा खर्च करते हो। Expenditure on consumption of luxuries on a lavish scale in an attempt to enhance one's prestige. देखिए Veblen effect में क्या था कि वहाँ पे भी आप प्रेस्टीज से रिलेटेड चीज़ें ही परचेज कर रहे थे, लेकिन वहाँ पे सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए नहीं कर रहे थे, वहाँ पे सोसाइटी को दिखाने के लिए कर रहे हो कि मेरे पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बहुत ज़्यादा लग्जरी है, बहुत सारा मैं सोसाइटी में हायर पोजीशन पे हूँ, तो वहाँ पे सोसाइटी को डिफाइन करने के लिए आप कर रहे थे, वहाँ पे प्रेस्टीज पाने के लिए करते हैं। यहाँ पे जो है सेल्फ सेटिस्फैक्शन के लिए प्रोडक्ट परचेज करते हो, लेकिन जो प्रोडक्ट परचेज करते हो वो महंगे होते हैं। आपको लगता है कि महंगे से महंगा प्रोडक्ट आप खरीदोगे, अपने घर में परचेज करके रखोगे, यूज़ करोगे, तो उससे आपकी प्रेस्टीज बढ़ेगी। जैसे कहते हैं ना कि अरे मेरे पास हाँ, ये महंगी वाली गाड़ी है, मेरे पास ये महंगी वाली कार है, मेरे पास ये महंगी वाली घड़ी है, तो वो Conspicuous Consumption हो गया। जब आप अपने पैसे अपने कंजम्पशन जो है महंगे महंगे आइटम से ही करते हो तो उसको Conspicuous Consumption कहते हैं। Items which are purchased by consumers even though their prices are rising on account of their special use in our modern life style, यानी कि उसकी प्राइस बढ़ रही होगी तभी वो उसकी डिमांड करेंगे। क्यों? क्योंकि उसका स्पेशल यूज़ हो रहा है उनकी लाइफ डिमांड में। जैसे कि रिस्ट वॉच हो गया, scooter, motorcycle, tape recorder, mobile phones, Apple का आईफोन ही परचेज किए जा रहे हैं आप, तो आप इसको क्या कहते हैं, Conspicuous Consumption, यानी कि महंगे महंगे सामान यूज़ करना अपने कंजम्पशन के लिए, तो उसको Conspicuous Consumption कहते हैं। वहीं पे एक आता है Bandwagon effect, यानी कि just do it, everyone else is everyone else is doing, आप भी उसको करिए, तो इसको कहते हैं bandwagon effect. The bandwagon effect is the tendency of an individual to acquire a particular style, behaviour और attitude because everyone else is doing it. यहाँ पे क्या होता है कि देखा देखी, आप एक वर्ड कहते हैं देखा देखी, अच्छा उन्होंने ऑडी खरीदी है तो मैं भी ऑडी खरीदूंगा, उन्होंने मर्सिडीज़ खरीदी तो मैं भी मर्सिडीज़ खरीदूंगा, उन्होंने इतनी महंगी जो है रिस्ट वॉच परचेज की है तो मैं भी रिस्ट वॉच परचेज करूँगा, अच्छा आईफोन परचेज किया है मैं भी आईफोन परचेज करूँगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि Bandwagon effect, इसको देखा देखी, उन्होंने महंगा सामान खरीदा तो मैं भी महंगा सामान खरीदूंगा, तो बट ऑब्वियस बात है कि प्राइस बढ़ रही है, डिमांड बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि उन्होंने खरीदा तो आप भी खरीदोगे, तो इसको कहते हैं Bandwagon effect. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एक्सेप्शंस थे कि फियर ऑफ शॉर्टेज हो गया, फ्यूचर राइज इन प्राइस हो गया, इमरजेंसीज हो गई, नेसेसिटीज़ हो गया, इग्नोरेंस हो गया, आपका जो है स्पेकुलेशन हो गया, Veblen effect हो गया, Giffen paradox हो गया, आपका Conspicuous Consumption हो गया, Bandwagon effect हो गया। तो ये exception of law of demand है, जहाँ पे जो Demand Curve है वो क्या होता है, लेफ्ट से राइट जाता है अपवर्ड डायरेक्शन में, और यहाँ पे प्राइस बढ़ती है तो डिमांड बढ़ती है, या फिर प्राइस घटती है तो डिमांड घटती है, यानी कि डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है प्राइस और डिमांड में। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.